हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल भी सब लोग के, कैसे भी आप लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। आज का हमारा लेक्चर स्टार्ट होने वाला है, जल्दी से आके ज्वाइन कर लीजिए बैच को। और अनअकैडमी पे हमारा आज ट्वेल्थ क्लास की स्टार्टिंग होने वाली है, तो ट्वेल्थ क्लास की स्टार्टिंग आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो अगर आपने अपने ट्वेल्थ को बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है, अगर आपने इतना अच्छा प्रिपेयर नहीं किया है, अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है और आपको फिजिक्स अच्छी नहीं लग रही है, तो मेरा बैच ज्वाइन कीजिए। आज अनअकैडमी पर शाम को चार बजे से क्लास होगी। आज से हम ट्वेल्थ की भी स्टार्टिंग करेंगे, तो आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट चीज़ पे चलते हैं। आज अब देखते हैं, आज हम Alternating Current के कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। लास्ट टर्न पर हमने कुछ क्वेश्चंस और भी किए थे जिसका नाम था करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसके हमने क्वेश्चंस किए थे। आज हम एसी के क्वेश्चंस करेंगे हिंदी में, जिसको प्रत्यावर्ती धारा कहा जाता है। देखेंगे Alternating Current के ऊपर कौन कौन से क्वेश्चंस बनते हैं। अराउंड मैं ऐसा सोचकर चल रहा हूं कि अराउंड हर चैप्टर पे कम से कम 300 के अराउंड क्वेश्चन करवा दूं। करंट इलेक्ट्रिसिटी के मैंने क्वेश्चंस करा दिए हैं, अब हम क्वेश्चंस आने वाले हैं एसी के। और इसी प्रकार से एक और वीडियो लेक्चर अपलोड होगा जिसमें हम यूनिट एंड डायमेंशन के सारे क्वेश्चंस को कवर अप कर लेंगे। आप जानते हैं लास्ट टर्न पर हमने यूनिट एंड डायमेंशन की थ्योरी पढ़ी थी, उन्हीं से सारे क्वेश्चंस मैं पोस्ट कर दूंगा, आज डलवा दूंगा। नेक्स्ट चीज पे चलते हैं। आज का जो पहले क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर आपने अनअकैडमी बैच ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप अनअकैडमी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी बैच ज्वाइन करने के बाद आप अनअकैडमी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा और उस पर थ्रू जाने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह करने के बाद आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। चार्जेस आपको पता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि श्योर सेट सिलेक्शन एक बार में हो तो आप इस बैच को जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। आज ट्वेल्थ की स्टार्टिंग होने वाली है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन दे रखा है, the potential difference V and the current I flowing through an insulate in an instrument in an AC circuit of frequency F are given by. तो V भी दिया गया, I भी दिया गया और आपसे बोला गया है पावर डिसिपेटेड कितना होगा सर्किट के अंदर। क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर भी बताने की कोशिश करना। क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, क्वेश्चन क्या दे रखा है। अगर आप क्वेश्चन के बारे में बात लेकर चलें तो आपको साफ साफ समझ में आ रहा है बेटे, पावर डिसिपेटेड का फॉर्मूला होता है P equals to V R M S into I R M S into में कॉस फाई, है ना। अगर ये क्वेश्चन होती है तो मैं लिख देता हूँ क्वेश्चन, एक बार बता देता हूँ। तो पावर की क्वेश्चन पता है आपको, V R M S into में I R M S into में कॉस फाई, इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना है। मेन प्रॉब्लम तो फेज डिफरेंस की है। कॉस फाई कितना है, V R M S I R M S तो आप चलो आपको निकल जाएंगे। अगर आप कॉस फाई की बात लेकर चलो तो आपको पता है एक इक्वेशन साइन की है, एक इक्वेशन कॉस की है। एक काम करते हैं, कॉस वाली इक्वेशन को साइन में कन्वर्ट कर दो। वैसे तो आप जानते हो कि साइन थीटा और कॉस थीटा के बीच में फेज डिफरेंस पाई बाय टू का होता है, कलांतर पाई बाय टू का होता है, परंतु चाहो तो आप पाई बाय टू को इस तरीके से भी लिख सकते हो।
इस इक्वेशन की बात करें बेटा तो इस इक्वेशन को पुट करने के लिए पहले हम निकालते हैं बेटा, पहले इसको कॉस में चेंज कर लेते हैं, चेंज में करने के बाद आंसर निकालते हैं, ठीक है। जरा चेंज कर लेते हैं एक बार इक्वेशन को। अगर मैं इस इक्वेशन को चेंज करूं तो मुझे पता है v बराबर होता है, मुझे पता है v बराबर दे रखा है 5 cos ओमेगा टी दे रखा है। इसको एक काम करते हैं साइन में चेंज कर लेते हैं। इसको साइन में चेंज करेंगे बेटा तो इसको आप लिख सकते हैं five sine five sine omega t plus में पाई बाई टू लिख सकते हैं, ये तो आपको पता है बेटा, है ना, पाई बाई टू कर सकते हैं। तो इस साइन की इक्वेशन बनकर गई। अब मैं दूसरी इक्वेशन के साथ कंपेयर करा देता हूं। मुझे पता है आई की इक्वेशन दे रखी है टू साइन ओमेगा टी। अगर मैं इन दोनों को कंपेयर कराऊंगा तो मुझे ये पता चल रहा है कि इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस, कलांतर जो निकल कर आएगा that will comes out to be pi by two. Pi by two का डिफरेंस है दोनों में, यहाँ पाई बाई टू यानी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पाई बाई टू हुआ, और मैं जानता हूं कॉस फाई की वैल्यू, और मैं जानता हूं कॉस फाई की वैल्यू कितनी होती है, तो कॉस फाई की वैल्यू को पुट करूंगा that will comes out to be cos pi by two, और कॉस 90 कितना होता है जीरो, यानी फेज डिफरेंस कितना आएगा जीरो आएगा। क्यों निकला? क्योंकि कॉस फाई जिसको आप पावर फैक्टर कहते हो, शक्ति गुणांक कहते हो, उसका मान कितना है जीरो है। तो इसका आंसर नंबर होगा A option, A option is the right answer. तो ये पहला क्वेश्चन है जिसका आंसर है ए ऑप्शन, यानी zero is the right answer. Next question पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि क्वेश्चन दे रखी है और आपसे पूछा है कि पावर डिसिपेटेड कितना होगा। क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, जल्दी जल्दी आंसर बताइए कितना होगा। क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए। किसी सर्किट के अंदर V दिया गया है और आपको I दिया गया है और आपसे पूछा पावर डिसिपेटेड कितना होगा, कितनी शक्ति व्यय होगा। इसको मिटा दूं, चलो कितना शक्ति व्यय होगा, शक्ति व्यय कितना होगा जरा देखिए। आपको पता है अगर मैं पावर लिखूं तो पावर डिसिपेटेड का फॉर्मूला अभी हमने थोड़ी देर पहले लिखा था, V R M S into में I R M S into में कॉस फाई, हाँ पता चली गया, V R M S into में I R M S into में क्या होता है, कॉस फाई होता है। अगर मैं सारे टर्म्स को पुट कर दूं तो मुझे पता चल रहा है पहले we not की वैल्यू 100 दे रखी है, तो अगर आप 100 को आरएमएस में चेंज करोगे तो वी आर एम एस को आप लिख पाओगे 100 बाई रूट टू, है ना। आप जानते हैं ना वी आर एम एस कितना होता है, वी आर एम एस होता है आपका V naught by root two के बराबर, इस टर्म से निकल लिया। और ऐसे अगर मैं आईआरएमएस को निकालने की बात करूं तो बेटा आईआरएमएस को लिख सकते हैं इंटू में 100 इंटू में दे रखा है ten to the power minus three, ठीक है, मिली एम्पियर में दे रखा है ten to the power minus three, upon में दे रखा है बेटे, अपॉन में अंडर रूट टू कर देंगे इसको भी, आईआरएमएस का भी same I naught by root two, और इंटू में कितना हो जाएगा बेटा कॉस फाई हो जाएगा। कॉस फाई की बात लेकर चले तो cos phi is cos pi by three दे रखा है, तो आपने लिखा कॉस पाई बाई थ्री, ठीक है ना। तो cos pi by three phase difference दे रखा है, आपको निकालना कितनी वैल्यू निकल कर आएगी, जरा देख लेते हैं कितनी वैल्यू निकलेगी। 100 से बात लेकर चले तो ये 100 हो जाएगा, 100 से ten to three, ten to three cut जाएगा, इसकी वैल्यू जाएगी नीचे की तरफ 2 हो जाएगा। कॉस पाई बाई थ्री पुट करेंगे that will comes out to be, इसकी वैल्यू निकल कर आएगी 2.5 वॉट, यानी answer will comes out to be 2.5 watt, यानी इसका जो आंसर होगा दैट इज 2.5 वॉट. तो option number C is the correct answer, तो इसका उत्तर नंबर सी सही उत्तर होगा। तो C option are correct answer. मेरे ख्याल से आप सभी ने आंसर एकदम ठीक किया होगा, तो सी ऑप्शन इसका सही उत्तर निकल कर आएगा। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है alternating current can not be measured by DC ammeter. DC ammeter के थ्रू आप करंट क्यों नहीं नाप सकते हैं, क्यों नहीं नाप सकते, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, जरा आंसर बताओ कितना होगा इसका आंसर। क्या ये डीसी एमीटर से पास नहीं कर सकता Alternating Current? क्या एवरेज वैल्यू साइकिल की जीरो होती है इसलिए ऐसा होता है? किसके लिए ऐसा होता है? तो आपको बता दो बेटा, डीसी एमीटर से आप इसलिए नहीं नाप सकते हैं, धारा दिष्ट धारा मापी से आप इसलिए नहीं नाप सकते हो क्योंकि बेटा वो क्या करता है बेटे, आप जब एसी से नापना कोशिश करोगे तो ये एसी क्या करता है, पूरी साइकिल के अंदर जीरो हो जाता है और इसकी वजह से ये पूरी तरीके से फ्रीली मूव करेगा, जिसकी वजह से ये वैल्यू को नहीं बता पाएगा, क्योंकि एसी में एवरेज वैल्यू जो होती है वो जीरो निकल कर आती है। एवरेज पूरी साइकिल का एवरेज कितना होता है, जीरो होता है। तो इसका आंसर होगा B option, average value of complete cycle is zero. तो option number B is the correct answer, इसका ऑप्शन नंबर बी सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन करिएगा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, आंसर बताइए कितना होगा। The resistance of a coil for DC in ohms. AC में रेसिस्टेंस कितना होगा भाई, एसी में रेसिस्टेंस कितना होगा, ये मुझसे क्वेश्चन पूछा गया है। आंसर बता सकते हैं आप। ठीक है, कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। ठीक है, आंसर आपने मेरे ख्याल से लगा दिया होगा। एक बात समझो, क्वेश्चन बोल क्या रहा है, क्वेश्चन बोला किसी कॉइल का प्रतिरोध। कॉइल का जानते हैं आप, कॉइल मतलब इंडक्टर भी है सर्किट के अंदर, तो आपसे पूछा है इंडक्टर भी सर्किट के अंदर है। अब इंडक्टर की बात लेकर चले तो इंडक्टर भी सर्किट के अंदर है, है ना। तो अगर मैं एसी लगाऊंगा तो एसी के लिए इसकी वैल्यू क्या होगी, वैल्यू ज्यादा निकल कर आएगी, क्योंकि सिंपल सी बात है बेटा, इसकी वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। इसकी वैल्यू ज्यादा हो जाएगी ना, क्योंकि डीसी लगा दोगे, ठीक है ना, अगर एसी लगाने पर इसकी वैल्यू ज्यादा हो जाएगी, डीसी के लिए इसकी वैल्यू नहीं होगी। कैसे आप लिख भी सकते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर मैं पहले लिखूं इन फर्स्ट केस, तो फर्स्ट केस में इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो फर्स्ट केस में इसकी वैल्यू होगी, आप लिख सकते हैं under root of R square plus में होगा एक्सएल का स्क्वायर। आप जानते हैं आर स्क्वायर प्लस में कितना हो जाएगा, एक्सएल का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। तो फर्स्ट केस में यानी एसी केस में इतनी वैल्यू निकल कर आएगी, जबकि डीसी के केस की बात लेकर चलेंगे तो डीसी के केस में इसकी वैल्यू, ठीक है, डीसी के लिए इसकी वैल्यू are से अधिक होगी, आर से अधिक होगी, मैक्सिमम होगी, तो इसलिए इसका आंसर कितना निकलेगा बेटे, इसका जो आंसर निकल कर आएगा that will be comes out to be B option, क्योंकि जब फ्रीक्वेंसी में चेंज करोगे तो ये हो जाएगा XL equals to one, XL equals to हो जाएगा एल ओमेगा, जिसको आप लिख सकते हैं टू पाई एफ एल। तो फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड करेगा। तो जब डीसी लगा दोगे तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और जब आवृत्ति जीरो हो जाएगी तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, यानी इसका आंसर नंबर होगा B option, B option is the right answer. तो इसका उत्तर नंबर बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसकी वैल्यू हो जाएगी। आपको समझ में आया बेटे कि दोबारा बताना है आपको? बोलो, बताओ किसी में कोई दिक्कत हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस वैल्यू को लिख सकते हैं। तो इसका आंसर नंबर होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट चीज है ना, तो इसके लिए इसकी वैल्यू अलग हो जाएगी। नेक्स्ट चीज पे चलते हैं। If instantaneous current is given by I equals to इतना, then RMS value of current कितना होगा। अगर आपको इंस्टेंटेनियस की वैल्यू दी गई है, I equals to दिया गया है 4, इंटू में दिया हुआ है cos omega t plus phi, cos omega t plus phi. Question को जरा ध्यान से समझना, cos omega t plus phi यानी आपको आई नॉट की वैल्यू दी गई है, आई नॉट कितना दिया गया है, आई नॉट दिया गया है आपको 4। आपसे पूछा गया है I R M S कितना होगा। अगर मैं I R M S लिखूं तो I R M S की वैल्यू होती है आई नॉट बाई रूट टू, जिसको आप लिखेंगे that will comes out to be four by root two, जिसको आप लिख सकते हैं, जिसको आप लिख सकते हैं टू रूट टू, यानी इसका आंसर जो निकल कर आएगा वो टू रूट टू एम्पियर होगा। Option number B is the correct answer. तो option number B is the correct answer, two root two, है ना। तो इसका आंसर होगा two root two, this will be the right answer. तो B option is the correct answer. Next question पे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In an AC circuit peak value of voltage is 423 volts, its effective voltage will be. तो मुझसे पूछा गया है इफेक्टिव वोल्टेज कितना होगा। क्वेश्चन को जरा ध्यान से समझिएगा, <coughs> क्वेश्चन को जरा ध्यान से समझिएगा। बोला गया है पीक वोल्टेज दे रखा है 423, आपसे पूछा इफेक्टिव वोल्टेज क्या होगा। इफेक्टिव मतलब क्या, प्रभावी का मतलब होता है बेटे आरएमएस। हमारे घरों के अंदर एक्चुअल जो वैल्यू आती है वो तो नॉट ही आती है, मतलब मैक्सिमम पीक वैल्यू आती है, परंतु हम उसको मेजर क्या करते हैं, इफेक्टिव वैल्यू मेजर करते हैं, हम उसको इफेक्टिव बोलते हैं। तो अगर मैं इसकी बात लेकर चलूं कितनी वैल्यू निकल कर आएगी, और अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूं, मिटा देता हूं इस चीज को, अगर मैं इफेक्टिव वैल्यू निकालने की कोशिश करूं तो मुझे पता है इफेक्टिव वैल्यू का फॉर्मूला होगा वीआरएमएस निकालना है तो that will comes out to be V naught by root two, और मुझे पता है वी नॉट की वैल्यू कितनी दी गई है। अगर वी नॉट की बात लेकर चलो तो ये दी गई 423, और इसको हम लिख देंगे 423 डिवाइड बाय रूट टू, 423 divide by root two कर देंगे, और 423 को अगर आप डिवाइड बाय रूट टू करेंगे that will equals to around 300 के अराउंड इसकी वैल्यू निकल कर आएगी, यानी जिसका ऑप्शन होगा that is 300। C option is the right answer. तो इसका option number C is the correct answer. तो इसका उत्तर नंबर सी सही होगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन देखो, इन एन एसी सर्किट, किसी एसी सर्किट के अंदर एक समीकरण दे रखा आई बराबर 100 sine 200 pi t, the time required for the current to achieve the peak value. आपको ये बताना है कि पीक वैल्यू तक पहुंचने के लिए कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा। ये क्वेश्चन है कि कितना समय लगकर जाएगा। ठीक है, आपको बताना है कितना समय लगेगा। चलो जरा मेरे ख्याल से आप कर पाओगे क्वेश्चन। आपसे पूछा गया है कि करंट को पीक वैल्यू तक पहुंचने में कितना समय लगता है। चलो देखते हैं।
मेरे ख्याल से आपने क्वेश्चन कर लिया होगा, आंसर बताता हूं आपको। देखो, आपको एक बात पता है कि अगर मैं एसी साइकिल की बात लेकर चलूं तो एसी साइकिल कुछ ऐसी होती है, है ना। हम ये भी जानते हैं कि पूरा टोटल कितना होता है, टोटल होता है टाइम पीरियड, जितना समय लगता है that is total time period. अगर मैं इसकी बात लेकर चलूं कि यहां से यहां तक पहुंचने में टाइम पीरियड कितना लगेगा या मीन पोजीशन जीरो से मैक्सिमम कितना लगेगा, क्या मैं कह सकता हूं टी बाय फोर का समय लगता है? ये तो मुझे समझ में आ रहा है कि टी बाय फोर का समय लगता है। इसका मतलब ये हुआ कि करंट को पीक वैल्यू तक पहुंचने के लिए, जीरो से पीक वैल्यू यानी शिखर धारा तक पहुंचने के लिए टी बाय फोर का टाइम लगता है। यानी टाइम कितना लगता है बेटे, टी बाय फोर का टाइम लगता है। अब अगर मैं समीकरण को देखूं, इक्वेशन को देखूं, तो इक्वेशन में क्या डाल रखा है आपको? इक्वेशन में बोला गया है I बराबर हंड्रेड, I बराबर दिया गया hundred, sine two hundred pi t, sine two hundred pi t दे रखा है। अगर मैं ओमेगा की बात लेकर चलूं बेटा, तो ओमेगा ये है, इससे मैं ये निकाल सकता हूं omega equals to two pi by capital T, जिसको आप लिख सकते हैं टू हंड्रेड पाई। बात समझ आ रही है बेटा, टू हंड्रेड पाई। अब एक काम करते हैं बेटा, ओमेगा से पाई से पाई कैंसिल आउट कर देते हैं, दो से काटेंगे तो ये सौ बार कटेगा, तो मैं टी की वैल्यू निकालूंगा तो टी की वैल्यू निकल कर आ जाएगी बेटा वन बाय हंड्रेड। ये आपकी वैल्यू निकल कर आ गई। तो टी कितना निकला, वन बाय हंड्रेड। पर आपको थोड़ी ना बताना है वन हंड्रेड, आपको ये बताना है कि यहां से पीक वैल्यू तक पहुंचने में कितना समय लगा, यहां से शिखर धारा पे पहुंचने में कितना समय लगा। तो अगर आपको ये लिखना है तो आपको तो टी बाय फोर कैलकुलेट करना है ना बच्चों। अगर आपको टी बाय फोर कैलकुलेट करना है बेटे, तो इसकी टी बाय फोर वैल्यू कितनी होगी, तो that will comes out to be T की वैल्यू निकल कर आएगी, इसको वन बाय फोर करेंगे that will comes out to be one by four hundred. This will be the one by four hundred second will be the right answer. तो ऑप्शन नंबर की बात लेकर चले तो D option is the right answer, इसका उत्तर नंबर डी ऑप्शन होगा, क्योंकि आपको जो निकालना है वो निकालना है T by four and that will comes out to be T by four hundred. This will be the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलो आपसे पीक वैल्यू फिर से वही सेम क्वेश्चन है, पीक वैल्यू। ये क्वेश्चन आपके एयरफोर्स में भी पूछा है। आपको बताऊं आई नॉट और I R M S पे आपके एयरफोर्स में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है, नेवी में भी NDA में भी इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो जरा क्वेश्चन की बात लेकर चले, इसकी वैल्यू क्या होगी। आपको बोला गया है पीक वैल्यू दे रखी है, आई नॉट की वैल्यू दे रखी है छह एम्पियर, और आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि I R M S कितना होगा। तो I R M S बराबर क्या होता है, I naught by root two. I naught by root two की बात लेकर चलो तो six by root two, six by root two को डिवाइड कर सकते हैं। अगर मैं सिक्स बाय रूट टू को डिवाइड करूंगा that will comes out to be three root two, यानी C option is the right answer. तो इसका उत्तर नंबर निकलेगा three root two ampere. This will be the right answer. इसका उत्तर नंबर होगा C option, C option is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Next question, a generator produced a voltage that is given by इतना फ्रीक्वेंसी एंड आरएमएस वोल्टेज। देखो इक्वेशन को निकाल कर, इक्वेशन जब दी जाती है, समीकरण जब आपको दिए जाते हैं तो इक्वेशन के अंदर सारे टर्म्स को जरूर सीखें। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बोलूं कि इक्वेशन लिखी हुई है y बराबर a sine omega t plus minus k x, आपसे ये बोल दिया गया तो आपको सबका मतलब पता होना चाहिए कि किसका मतलब क्या है। Y क्या होता है, y is displacement, इसको आप बोलते हैं विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट विस्थापन, इसको आप बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। इसकी बात लेकर चले a, तो a is amplitude, जिसको आप आयाम कहते हो, एम्पलीट्यूड आयाम कहते हो। इसके अलावा आपको ओमेगा के बारे में बात लेकर चलूं तो ओमेगा होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी, कोणीय आवृत्ति, एंगुलर फ्रीक्वेंसी कोणीय आवृत्ति, जिसको आप ओमेगा लिखते हैं। ओमेगा बराबर टू पाई बाई टी भी होता है। इसके साथ साथ आप इसको टू पाई एफ भी लिख सकते हैं, ये भी लिखा जा सकता है, तो टू पाई एफ भी लिख सकते हैं। टी क्या होता है, टी इज इंस्टेंटेनियस टाइम, क्षणिक समय, instantaneous time, instantaneous time. Capital T का मतलब क्या है, टाइम पीरियड, आवर्तकाल, टाइम पीरियड आवर्तकाल। के क्या होता है, के को बोलते हैं प्रोपोगेशन कांस्टेंट, के को बोलते हैं प्रोपोगेशन कांस्टेंट, संचरण गुणांक, प्रोपोगेशन कांस्टेंट, या वेव नंबर भी लिखते हैं, तरंग संख्या भी लिखते हैं। के की वैल्यू क्या होती है बेटा, टू पाई बाय लैम्डा होती है, आपको पता ही है। एक्स के बारे में बात लेकर चले तो एक्स तो डिस्प्लेसमेंट है ही एक्स डायरेक्शन में, और प्लस माइनस क्या रिप्रेजेंट करते हैं, साइन रिप्रेजेंट करते हैं। डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन के किस डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रहा है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन की किस दिशा में चलता हुआ चला जा रहा है, डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन। इस तरीके से आप इक्वेशन को लिखते हैं। ये इक्वेशन को लिखने का कुछ तरीका है। आपको ये इक्वेशन दी गई है और आपसे पूछा है फ्रीक्वेंसी एंड आरएमएस वोल्टेज क्या होगा। जरा निकाल के देखते हैं कि फ्रीक्वेंसी और आरएमएस वोल्टेज क्या होगा, आवृत्ति और वर्ग माध्य मूल धारा कितनी होगी या विभव कितना होगा, जो भी पूछा गया है। देखो बच्चों, अगर आप इस इक्वेशन को लिखना चाहते हो तो आपको इक्वेशन पता लग गई। अगर मैं इन चीजों को लिखूं तो मुझे पता है ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ। आप फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, पहले फ्रीक्वेंसी निकाल के देखते हैं। ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ, आपको पता है। ओमेगा की वैल्यू दे रखी है बेटा 120 टी, यानी 120 दे रखी है, तो आपने लिखा इसको 120, 120 बराबर कितना हुआ टू पाई एफ, जहां से एफ निकालोगे F will comes out to be 60 upon pi. आपको मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसकी वैल्यू कितनी निकल कर आई होगी बेटा, 60 बाय पाई इसकी वैल्यू निकल कर आएगी। इस तरीके से लिख सकते हैं बेटा आप, ठीक है।
आपसे फ्रीक्वेंसी पूछा है तो ये कितने निकल कर आएगी बेटे, सिक्सटी बाई पाई निकल कर आएगा। अगर मैं इसकी बात लेकर चलूँ सिक्सटी बाई पाई अराउंड कितना होगा, तो तीन से डिवाइड करें तो इसकी वैल्यू जो निकल कर आएगी वो अराउंड निकल कर आएगी। अगर आप थ्री पॉइंट वन फोर से डिवाइड करोगे पाई से तो इसकी जो वैल्यू अराउंड निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी उन्नीस हर्ट्स के आसपास। तो that will comes out to be nineteen hertz के अराउंड इसकी वैल्यू निकल कर आएगी। अब हमसे पूछा गया आरएमएस वोल्टेज कितना होगा, तो आपको पता है वी नॉट कितना दिया गया है, वी नॉट दिया गया है आपको दो सौ चालीस दिया गया है, दो सौ चालीस दे रखा है। दो सौ चालीस अगर वी नॉट दिया गया है तो आरएमएस वैल्यू कितनी होगी, तो V R M S equal to होगा V naught by root two. इसको पुट करोगे that will comes out to be दो सौ चालीस डिवाइड बाय रूट टू, और इसको आपको बस सॉल्व करना है। दो सौ चालीस डिवाइड बाय रूट टू करोगे तो इसकी वैल्यू जो निकल कर आएगी उसको हम लिख सकते हैं एक सौ बीस रूट टू, एक सौ बीस रूट टू लिखा जा सकता है, जिसको और भी सॉल्व कर सकते हैं। इसकी वैल्यू निकल कर आएगी लगभग एक सौ सत्तर वोल्ट के अराउंड निकलेगी। यानी ऑप्शन नंबर की बात लेकर चलें तो C option is the right answer. तो इसकी वैल्यू निकलेगी एक सौ सत्तर, यानी सी ऑप्शन। एक ही ऑप्शन दिख रहा है हमें, C option, C option is the right answer. तो उत्तर नंबर होगा इसका सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला question, if E naught represent the peak value, मिटा दूं इस चीज को, ठीक है। If E naught represent the peak value, okay, peak value दी गई है, ठीक है, peak value of the voltage in an AC circuit, the RMS value of voltage will be, तो इसमें तो कुछ है ही नहीं बेटा, E naught by root two है, तो ऑप्शन डायरेक्टली है D option is the right answer. तो इसका तो आंसर सीधे सीधे है D option, D option is the right answer, क्योंकि हम जानते हैं आरएमएस क्या होता है, आरएमएस इक्वल्स टू होता है E naught by root two. तो इसके ऑप्शन में तो कुछ है नहीं, option number D is the correct answer. Next question पे चलते हैं। The peak value of दो सौ बीस volt in AC mains भी, तो दो सौ बीस वोल्ट की पीक वैल्यू कितनी होगी, तो पीक वैल्यू की अगर मैं बात लेकर चलूं तो पीक वैल्यू निकल कर आएगी इसकी, पीक वैल्यू की बात लेकर चलो तो ये निकलेगी दो सौ बीस रूट टू, दो सौ बीस रूट टू निकल कर आएगी, और मैं दो सौ बीस रूट टू लिखूंगा that will comes out to be around तीन सौ ग्यारह वोल्ट। और ये तो बहुत चर्चित सा सवाल है और बहुत सारे लोगों ने इसको पढ़ा होगा कई बार। तीन सौ ग्यारह वोल्ट इसका सही उत्तर होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर होगा C option, C option is the right answer. तो उत्तर नंबर इसका सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, next question, next question, question को आराम से पढ़िए, जरूर सॉल्व करते चलिएगा साथ साथ। मुझसे बोला गया एक एक क्वेश्चन है और आपसे बोला गया है कि साइनोसॉइडल एसी करंट है जो रेसिस्टर से फ्लो कर रहा है। आपसे पूछा पावर डिसिपेटेड कितना होगा, मतलब कितनी पावर डिसिपेटेड होगा। ये क्वेश्चन दे रखा है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, आप पावर निकाल सकते हो, मेरे ख्याल से आपने निकाल भी लिया होगा, आप इसके आंसर भी बता चुके होंगे। मैं एक बार क्वेश्चन को देख लेता हूं दोबारा से, आपको बता देता हूं क्वेश्चन का आंसर कैसे निकलेगा। कर दिया, ऑप्शन दे दूं, चलो आपको बताया बेटा पावर का फॉर्मूला क्या होता है। पावर का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर इंटू आर।
है ना। और आपको यह भी पता है बेटा I naught into square, maximum power बतानी है ना, तो पावर डिसिपेटेड, हाँ जी ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात लेकर चलूं तो मैं पावर को ऐसे भी लिख सकता हूं, आई की वैल्यू की बात लेकर चलूं तो आई को अगर आप आरएमएस के अंदर लिखें तो क्या मैं लिख सकता हूं आईपी बाय रूट टू, क्या मैं लिख सकता हूं आईपी बाय रूट टू, है ना, पीक वैल्यू का अंडर रूट टू, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इंटू आर के बराबर हो जाएगी। देखो क्वेश्चन के बारे में किसी को दिक्कत हो, अगर मैं इसकी बात लेकर चलूं तो इसको आप लिख सकते हैं बेटा आईपी, ये तो हो जाएगा आईपी का स्क्वायर अपॉन में कितना हो जाएगा टू, इंटू में कितना हो जाएगा बेटे आर, इंटू में कितना हो जाएगा आर। इस तरीके से आप एक क्वेश्चन लिख सकते हैं। अगर आप एक क्वेश्चन को कंफर्म करें तो आपको यह पता लग रहा है कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, one by two into I P square into R, यानी option number B is the correct answer, B option इसका सही उत्तर होगा। तो B option is the correct answer. Next question की तरफ चलते हैं। अगला question, A 40 ohm electric heater is connected to a 200 volt 50 hertz main supply. The peak value of electric current flowing in the circuit will approximately, आपसे पूछा है कि कितनी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली होगी, कितनी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली होगी, आपको ये आंसर टिक करना है। आपको आंसर टिक करना है कि कितनी वैल्यू इसकी निकल कर आएगी, ये आपको आंसर टिक करना है कि कितनी वैल्यू इसकी निकल कर आएगी, ठीक है। जरा देखें कितनी वैल्यू इसकी निकल कर आने वाली है। इस क्वेश्चन को देखते हैं कितनी वैल्यू इसकी निकल के आने वाली है। क्वेश्चन की तरफ चलें तो जरा देखिएगा, मिटा दूं इस चीज को। चलो भाई नेक्स्ट इस चीज की तरफ चलते हैं। अगर आप इलेक्ट्रिक हीटर की बात लेकर चले, is connected to a 200 volt 50 hertz main supply, the peak value of electric current flowing in the circuit will be approximately कितनी होगी, ये वैल्यू पूछी गई है, कितनी अप्रोक्सीमेटली निकल कर आएगी, ये क्वेश्चन हमें बताना है कितनी अप्रोक्सीमेटली निकल कर आएगी। जरा देखते हैं कि कितनी वैल्यू अराउंड निकल कर आएगी, ठीक है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा, हम भी निकाल के बता देता हूं कि कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। देखो आपको पता है अगर मैं लिखूं कि आईआरएमएस कितना होगा तो आप जानते हैं आईआरएमएस की वैल्यू होती है आई नॉट बाई रूट टू। अगर मैं आईआरएमएस लिखूं बेटा तो आईआरएमएस की वैल्यू होगी, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो वीआरएमएस अपॉन में आर भी लिख सकते हो, है ना बेटे, 40 ओम इलेक्ट्रिक हीटर है ना, ठीक है। तो अगर मैं बाई बात करूं तो ये हो जाएगा बेटा वीआरएमएस इंटू में कितना हो जाएगा बेटा आर, ये तो पता है हमें वीआरएमएस इंटू में कितना हो जाएगा, अपॉन में कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। इसकी वैल्यू लिखूं, ये क्लास में भी क्वेश्चन करवाया है, 200 अपॉन में कितना दे रखा है बेटा 40 दे रखा है, 40 से चार पंजे बीस यानी 5 एम्पियर का करंट निकल कर आया, मतलब आईआरएमएस कितना निकला 5 एम्पियर। अब क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि पीक वैल्यू इतनी निकल कर आई 5, अब पीक वैल्यू निकालनी कितनी, ये तो आरएमएस वैल्यू निकल कर आ गई, अब पीक वैल्यू कैसे निकालेंगे, आईआरएमएस पता लग गया तो पीक वैल्यू निकालना कोई बहुत बड़ी मुश्किल है क्या बेटे, बहुत आसानी से निकाल सकते हो, क्योंकि आपको पता है पीक वैल्यू किसके बराबर होती है, तो शिखर धारा अगर निकालनी है तो आपको पता है आईआरएमएस के साथ आप अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई कर दें, that will comes out to be five root two.
और रूट टू का मल्टीप्लाई कर दें, इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी that will be around seven के अराउंड निकलेगी। एग्जैक्ट वैल्यू होनी चाहिए थी इसकी सेवन पॉइंट जीरो सेवन निकलेगी और ये that will equals to around seven ampere इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर की बात लेकर चले तो C option is the right answer. तो उत्तर नंबर इसका सी ऑप्शन रहा होगा। तो option number C is the correct answer. अगली चीज की तरफ चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The frequency of AC mains in India, India के अंदर कितनी फ्रीक्वेंसी होगी? आपको बताना बेटा, frequency of AC mains in India, AC mains की कितनी फ्रीक्वेंसी होती है इंडिया के अंदर? हम सब जानते हैं बेटा, हम अगर मैं इंडियन सिस्टम की बात करूं जिसको आप ब्रिटिश सिस्टम कहते हैं एक्चुअली में, तो इंडिया की अगर बात लेकर चले तो इंडिया के अंदर सिक्सटी हर्ट्ज सॉरी फिफ्टी हर्ट्ज की सप्लाई आती है। और आप अगर अमेरिकन सिस्टम की बात करें तो अमेरिकन सिस्टम के अंदर साठ हर्ट्ज की सप्लाई आती है, मतलब ये इसकी आवृत्ति आती है। हर्ट्ज को आप cycles per second, revolutions per second, rotations per second भी कह सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप इसको सी बाय एस से भी लिख सकते हैं। तो इसका आंसर नंबर होके चले जाएगा बेटा B option, B option is the right answer. तो उत्तर नंबर इसका बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चीज की तरफ चलते हैं, अगले चीज पे चलते हैं। The RMS value of an AC of 50 Hertz is 10 ampere. Okay. The time taken by the alternating current in reaching from zero to maximum value and the peak value of current will be. तो आपसे पूछा मैक्सिमम वैल्यू और पीक वैल्यू ऑफ करंट कितनी निकल कर आएगी, ये आपको निकालना है। क्वेश्चन सॉल्व करो जरा जल्दी से, आंसर निकालो, फिर हम लिखते हैं क्वेश्चन को भी। ठीक है, क्वेश्चन मेरे ख्याल से आपने कर लिया होगा। करो भाई क्वेश्चन को, सभी लोग करो, सबकी जिम्मेदारी है, करो भाई। कितना निकल कर आया आंसर? आरएमएस वैल्यू अगर निकालोगे तो कितनी वैल्यू निकल कर आई भाई? हो गया क्वेश्चन, हो गया भाई, मेरे ख्याल से ठीक है, सब लोगों का क्वेश्चन हो गया होगा। देखो आरएमएस वैल्यू दे रखी है टेन एम्पियर। चलो हम एक काम करते हैं, जो जो दे रखा है आरएमएस वैल्यू ऑफ एसी है ना टेन एम्पियर, मतलब आईआरएमएस दे रखा है आपको टेन एम्पियर। चलो जी हमने बोल दिया टेन एम्पियर आईआरएमएस की वैल्यू है। आईआरएमएस दे रखा है कितना, टेन एम्पियर, आईआरएमएस की वैल्यू दे रखी है टेन एम्पियर। और आपसे पूछा है कि ठीक है, the time taken by reaching zero to maximum, zero to maximum पहुंचने में कितना समय लगेगा, ये हम पहले भी निकाल चुके हैं कि बेटा जीरो से मैक्सिमम पहुंचने का समय जो होता है that is equal to T by four. ये हम पहले भी देख चुके हैं कितना समय होता है, टी बाई फोर होता है। तो मुझे टी बाई फोर भी पता लग गया, टी बाई फोर होता है। चलो इस क्वेश्चन को कर देते हैं। अगर मैं टी निकालना चाहता हूं टाइम, तो that is equal to capital T by four, इसको आप लिख सकते हैं कैपिटल टी बाई फोर, ठीक है जी। और इसको अगर मैं लिखूं तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, आप जानते हैं वन अपॉइंट टी किसके बराबर होता है, एफ के बराबर होता है। वन अपॉइंट टी किसके बराबर होता है, एफ के बराबर। तो एफ इक्वल्स टू होता है वन अपॉइंट टी। तो अगर मैं टी लिखूं तो क्या मैं लिख सकता हूं टी इक्वल्स टू होगा वन बाय एफ के बराबर, एक ही बात है। तो मैं इसको वन बाय एफ के बराबर कर दूं तो मैं लिख सकता हूं इसको वन बाय फोर एफ लिख सकता हूं, मतलब इसकी फ्रिक्वेंसी को मैं लिख सकता हूं फ्रिक्वेंसी की तरह वन बाय फोर एफ लिख सकता हूँ, है ना।
इसकी वैल्यू कितनी होगी, वन बाय फोर एफ हो गई। अगर मैंने वन बाय फोर एफ निकाल लिया मेरे बेटे, तो अब तो आप निकाल सकते हो बहुत से क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो आपको पता है, आवृत्ति को अगर मैं पुट कर दूं तो that will comes out to be one upon में फोर हो जाएगा, इंटू में फिफ्टी हो जाएगा, चार पंजे बीस हो जाएगा, यानी कितना हो जाएगा दो सौ निकल कर आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि जो टाइम निकलेगा वो कितना निकलेगा, दो सौ के बराबर होगा, यानी वन बाय टू हंड्रेड के टाइम बराबर होगा। तो मेरा ये एक तो चीज निकल कर आ गई, ये निकल कर वन बाय टू हंड्रेड। इसको अगर और सॉल्व कर ले, क्योंकि ऑप्शन में और सॉल्व किया हुआ है, इसकी वैल्यू को सॉल्व करोगे तो one by two hundred that will comes out to be five into ten to the power minus three होगा, यानी ऑप्शन की बात लेकर चले तो five into ten to the power minus three, यानी ऑप्शन दो है, एक तो सी बी ऑप्शन है, एक डी बी ऑप्शन है। चलो जी हमें एक और चीज चेक करनी पड़ेगी। चलो ठीक है, तो ये तो निकल कर आ गया five into ten to the power minus three, तो सी या डी में से एक ऑप्शन होगा। अब हम बात करते हैं आई नॉट की कि आई नॉट कितना निकल कर आएगा। मुझे पता है आई नॉट के बारे में बात लेकर चले तो आई नॉट बराबर होता है I R M S into में होता है root two, I R M S कितना है बेटे टेन इंटू में root two, and that will comes out to be around fourteen point fourteen निकलेगा, जिसके ऑप्शन की बात लेकर चले तो डी ऑप्शन इसका सही उत्तर है, यानी option number D is the correct answer. तो इसका उत्तर नंबर डी एकदम सही उत्तर होगा, तो D option will be the correct answer, ये इसका सही उत्तर निकल कर आएगा। ठीक है, अगली चीज पे चले। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The root mean square value of alternating current is equals to, आपसे पूछा root mean square value alternating current में किसके बराबर होगी, तो हमें पता है one by root two of peak value होगी, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी। तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, इसका ऑप्शन है directly C option is the correct answer. Next question, अच्छा आपको एक इक्वेशन दे रखी है, पीक वैल्यू बना बना रखी है, इसकी आवृत्ति भी दे रखी है, टाइम भी दे रखा है। आपसे पूछा है इंस्टेंटेनियस ईएमएफ कितना होगा, इंस्टेंटेनियस ईएमएफ कितना होगा, ये आपको निकाल कर चलना है। जरा एक बार ट्राई करके देखो, फिर हम आंसर सॉल्व करते हैं कि इंस्टेंटेनियस ईएमएफ कितना निकलेगा। ये वैल्यू निकालनी है, मतलब ई की वैल्यू निकालनी है बेसिकली कि ई की वैल्यू कितनी निकल कर आएगी। एक बार ट्राई करके देखो, आपका आंसर जरूर आना चाहिए। ट्राई करके देखो, क्वेश्चन सॉल्व करो। हो गया सबका, फ्रीक्वेंसी वगैरह सब कुछ दे रखा है, ठीक है, वोल्टेज भी दे रखा है आपको, पीक वोल्टेज भी दे रखा है, सब कुछ दे रखा है आपको। आंसर बस टिक करना है और सारा आंसर निकाल देना है। देखो मैं करके बताता हूँ क्वेश्चन, मेरे ख्याल से आप सबने अटेम्प्ट कर लिया होगा। क्वेश्चन को देखते हैं। आपसे बोला गया है कि ई बराबर क्या दे रखा है, ई बराबर दे रखा है E naught cos omega T, ये दे रखा है आपको, ई बराबर E naught cos omega T. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ई बराबर ई नॉट इंटू में कॉस ऑफ टू पाई, इसको लिख देता हूं एफ इंटू टी। बेटा लिखा जा सकता है, क्या दिक्कत है, इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं, इसको आप लिख सकते हैं ई नॉट इंटू में cos into two pi F into में टी हो जाएगा, ऐसे भी लिखा जा सकता है, है ना। अब एक बात बताओ बेटा, क्या क्या टर्म दे रखा है उन सभी वैल्यूज को आप पुट कर दें और आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं इस क्वेश्चन को कि ई बराबर, क्योंकि टाइम पीरियड दे रखा है तो मैं इसको लिख देता हूँ cos into two pi by T into में स्मॉल टी। अब ठीक है, ये दे रखा है ना फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, तो ये टर्म लिख रखा है। तो आपको इक्वेशन दे रखी है, सारी वैल्यूज को पुट करना है, आंसर निकाल दीजिए, your answer निकल कर आ जाएगा। सब कुछ दे रखा है बेटा, टी भी दे रखा है आपको, कैपिटल टी, सब कुछ दे रखा है, आंसर टिक कर दो। इसकी वैल्यू निकालूंगा तो that will comes out to be, इसकी वैल्यू लिखेंगे हम हंड्रेड इंटू में हो जाएगा, ये हो गया हंड्रेड ई नॉट, ई नॉट की बात लेकर चले तो सॉरी ई नॉट है टेन दे रखा है, ओके माफ कीजिएगा, ई नॉट दे रखा है टेन इक्वेशन में, तो ये पुट कर दिया टेन इंटू में हो जाएगा कॉस इंटू में हो जाएगा टू पाई इंटू ये टी। इसकी वैल्यू की बात लेकर चलें तो ये हो जाएगा टू पाई इंटू में हो जाएगा फिफ्टी इंटू में हो जाएगा वन अपॉन में हो जाएगा बेटे कितना दे रखा है, टी की वैल्यू दे रखी है सिक्स हंड्रेड, यानी सिक्स हंड्रेड पुट कर देते हैं। इसकी वैल्यू को सॉल्व कर लेते हैं, इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू निकल कर आएगी छह सौ से एक कट जाएगा, इसकी वैल्यू जो निकल कर आएगी वो निकल कर आएगी अराउंड, इसकी वैल्यू निकल कर आएगी, इसको सॉल्व करो, इसका आंसर निकल कर आएगा around ten into cos pi six हो जाएगा, ten into cos pi six हो जाएगा। इसको और सॉल्व कर लीजिएगा और इसका उत्तर निकल कर आ जाएगा that will comes out to be around five root three volt निकल कर आएगा। ये इसका आंसर होगा फाइव रूट थ्री वोल्ट, इसका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर की बात लेकर चलें तो इसका आंसर होगा फाइव रूट थ्री, यानी B option is the correct answer. अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन को करने का तरीका ये रहा होगा इस केस में, ठीक है। आगे चलें, हो गया, आगे चलें, चलो बच्चों मिटा दूं इस चीज को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। If a current I is given by, आपको करंट I दे रखा है इतना, जो एसी सर्किट के अंदर फ्लो कर रहा है, एसी करंट इतना दे रखा है, आपसे पूछा डायरेक्टली कि पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, पावर का फॉर्मूला बताना है आपको कितना हो जाएगा, पावर का फॉर्मूला बेसिकली बताना है। अगर मैं इसके ऑप्शन की बात लेकर चलूं तो दोनों क्वेश्चन दे रखी है और आपको साफ साफ पता चल रहा है बेटे इसके अंदर भी V और I के बीच में जो फेज डिफरेंस है, जो कलांतर है, वो पाई बाय टू का है। आप क्वेश्चन को अगर ध्यान से देखें तो आपको साफ साफ दिखाई देगा कि V और I के बीच में जो जो आपका पोटेन फेज डिफरेंस है, कलांतर है, वो कितना है, पाई बाय टू का है। और अगर आप फेज को पाई बाय टू मानकर चलते हैं तो इसकी वैल्यू कितनी निकलेगी, पावर की जीरो निकल कर आएगी, यानी इसका जो ऑप्शन होगा वो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। मैं लिख देता हूं क्योंकि फेज डिफरेंस, क्योंकि जो फेज है, जो कला है, फेज डिफरेंस है वो कितना है, पाई बाय टू का है, क्योंकि फेज डिफरेंस पाई बाय टू का है, इसके लिए पावर की बात लेकर चलें तो पावर का फॉर्मूला होता है V R M S into में I R M S into में होता है कॉस फाई, और क्योंकि यहाँ पर पाई बाय टू पुट करेंगे तो that will comes out to be zero, यानी पावर का जो आंसर निकलेगा that will comes out to be zero. इसका उत्तर नंबर होगा D option is the right answer, D option इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
एक और क्वेश्चन पे चलते हैं। इन एन एसी सर्किट आपको एक समीकरण दिया गया है और आपको ईएमएफ के और करंट की वैल्यू दी गई है। आपसे पूछा है एवरेज पावर कंज्यूम्ड कितना होगा, औसत कितनी शक्ति इस्तेमाल में आएगी, जरा निकालिए इसको, आंसर बताइए कितना होगा, निकालिए भाई इसका उत्तर कितना निकल कर आएगा, निकालिए इसका आंसर कितना होगा। मेरे ख्याल से आप लोगों ने कर दिया होगा क्वेश्चन, तो मैं कर देता हूं। आपको क्या क्या दिया गया है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। आपको दिया गया वीआरएमएस और आपको वीआरएमएस कितना दिया हुआ है, वीआरएमएस दे रखा है आपको 200 डिवाइड बाय रूट टू, है ना, वी नॉट की वैल्यू 200, ठीक है जी, ये दे रखा है। आपको आईआरएमएस की बात करूं क्योंकि 1 दे रखा है, इसका मतलब आईआरएमएस कितना हो जाएगा, आईआरएमएस निकलेगा वन बाय रूट टू। ये दोनों टर्म आपको दे दिए गए हैं। आपसे पावर पूछी गई है, सब कुछ फॉर्मूला आपको पता है और पावर का फॉर्मूला आप लगा सकते हैं इसके अंदर। अगर मैं पावर का फॉर्मूला लिखूं तो इसकी वैल्यू को लिख सकता हूं मैं। पावर का फॉर्मूला होता है वीआरएमएस इंटू में आईआरएमएस, थोड़ी देर पहले ही बताया था, वीआरएमएस इंटू में आईआरएमएस इंटू में होता है कॉस फाई। सारे टर्म्स को पुट कर देता हूं, सारे टर्म्स को पुट कर देता हूं और मुझे पाई के बारे में भी जानकारी मिल रही है कि अगर मैं पाई की बात लेकर चलूं तो पाई दे रखा है मुझे पाई बाई थ्री है ना। पहली क्वेश्चन थी two hundred sine three fourteen T और दूसरी थी I sine three fourteen T plus pi by three, यानी फेज डिफरेंस कितना दे रखा है, पाई बाई थ्री का दे रखा है। तो चलो आपको तीनों चीजें दे रखी हैं और इन तीनों चीजों का इस्तेमाल करके आप एक क्वेश्चन निकाल सकते हैं। ये हो जाएगा two hundred by root two into में हो जाएगा वन बाई रूट टू इंटू में हो जाएगा cos pi by three, cos pi by three, cos pi by three. इसको सॉल्व कर लेते हैं, नीचे की तरफ टू हो जाएगा, टू से कट जाएगा हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड कॉस पाई हो जाएगा। हंड्रेड कॉस पाई की बात करें तो वन बाई टू, यानी वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो that will comes out to fifty volt. यानी ऑप्शन की बात लेकर चलें तो ऑप्शन नंबर होगा, ऑप्शन नंबर होगा C option, C option is the right answer. Uttar number इसका सी ऑप्शन सही उत्तर होगा, तो इसका उत्तर नंबर होगा सी ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। An AC generator produced an output voltage इतना, where T is in second, the frequency of AC voltage is, तो मुझसे पूछा है फ्रीक्वेंसी ऑफ AC voltage कितना होगा, मिटा दूं इस चीज को, फ्रीक्वेंसी ऑफ AC voltage कितना होगा, फ्रीक्वेंसी ऑफ AC voltage कितना होगा, ये आपको आंसर टिक करना है। क्वेश्चन सॉल्व करो, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको सब कुछ दे रखा है, आपसे बताया गया फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। अच्छा, इस इक्वेशन के थ्रू देखो, अगर इस इक्वेशन की तरफ देखो तो आप अगर इसको कंपेयर करो तो v बराबर v naught into sine omega t दे रखा है और ओमेगा की वैल्यू आपको दे रखी है 377। आपको ओमेगा की वैल्यू कितनी दे रखी है, 377 दे रखी है, 377 दे रखी है, ये दिया है।
377 दिया गया है। और अगर बेटे 377 दे रखी है मेरे बेटे, तो अब मुझे एक बात बताओ, फ्रीक्वेंसी निकालना तो आपके लिए बहुत आसान है, बस फ्रीक्वेंसी में करना क्या है, इस क्वेश्चन को आप ऐसे लिख सकते हैं two pi F equals to तीन सौ सतहत्तर, और अगर मैं यहाँ से फ्रीक्वेंसी निकालूंगा तो frequency will comes out to be 370 divide by two, और इसको निकालोगे तो ये राउंड निकल कर आएगा, ये इसकी वैल्यू निकल कर आएगी जो राउंड निकल कर आएगी बेटे अराउंड, ठीक है, डिवाइड करके देखते हैं टू पाई, यानी इसको डिवाइड करोगे तो अराउंड निकल कर आएगी इसकी 60 के आसपास, 60 के आसपास निकल कर आएगी, यानी फ्रीक्वेंसी निकल कर आएगी 60 हर्ट्ज। चेक कर लीजिएगा, इसका आंसर अराउंड 60 हर्ट्ज के आसपास निकल कर आएगा, 60 हर्ट्ज इसकी वैल्यू होगी। Option number C is the correct answer, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चीज पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, अगले की तरफ चलते हैं। In general an electric circuit, तो मुझसे पूछा गया है in general in an electric current circuit, चलो जरा देखिए क्या बोल रहा है। चलो in an in general an electric current circuit average value कितनी होगी, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। एवरेज वैल्यू कितनी होगी, औसत वेग कितना होगा, ये सब क्वेश्चन में पूछे गए हैं। चलो जरा निकाल के देखते हैं कि इसकी वैल्यू कितनी निकल कर आ जाएगी। आंसर टिक करो बेटा, कितनी वैल्यू निकलेगी। तो आपको पता है बेटा करंट की जो एवरेज वैल्यू होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है। हम पहले भी बात कर चुके हैं, क्योंकि आप Alternating Current यानी प्रत्यावर्ती धारा की बात करते हैं तो प्रत्यावर्ती धारा के अंदर पूरी साइकिल के अंदर औसत मान कितना होता है, जीरो होता है। और अगर आप एक हाफ साइकिल की बात लेकर चले तो प्लस हाफ साइकिल के लिए, धनात्मक चक्र के लिए इसकी वैल्यू होती है two V naught by pi, और माइनस वाले के लिए वैल्यू होती है minus two V naught by pi. और इस तरीके से आप औसत मान लिखते हो, पूरी साइकिल का लिखोगे तो वो निकलेगा जीरो, यानी उसका ऑप्शन नंबर की बात लेकर चले तो A option is the right answer. Average value of current is zero, यानी ए ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। An alternating current is given by the equation I equals to I one into cos omega t plus I two into sin omega t. The RMS current is given by, तो मुझसे पूछा RMS current की वैल्यू क्या होगी, RMS current की आपको वैल्यू बतानी है। जरा देखें RMS की करंट की क्या होगी, ठीक है, ठीक है, आगे चले। चलो देखो, अगर मैं इसके क्वेश्चन की बात लेकर चलूं कितनी निकल कर आएगी आरएमएस वैल्यू। अगर आपको इस तरह की क्वेश्चन होती है I naught cos A T plus I two cos B T, वो सॉरी साइन बी टी, अगर ऐसी कभी क्वेश्चन होती है तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है I R M S का। I R M S will comes out to be, I R M S का फॉर्मूला होता है अंडर रूट ऑफ, इसको आप लिख सकते हैं I one square plus I two square, इसकी वैल्यू होगी बेटा, समझ में आ रहा है बेटे बात, है ना, यही क्वेश्चन देखिए I one cos omega t into I two sine omega t, ठीक है, तो ये हो जाएगा बेटा I one square ये हो जाएगा I one square plus में हो जाएगा आई टू स्क्वायर प्लस में हो जाएगा आई टू स्क्वायर अपॉन में हो जाएगा टू, यही क्वेश्चन होती है। तो इसको आप इस तरीके से भी मेंशन कर सकते हैं और इसको आप चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं कि आप वन बाय रूट टू को बाहर ले लीजिए and that will comes out to be one by root two into में हो जाएगा I one square plus में हो जाएगा आई टू का स्क्वायर। इस तरीके से इसकी पूरी की क्या हो जाएगी बेटा, वन बाय रूट टू हो जाएगा। यानी इसके ऑप्शन नंबर की बात लेकर चले तो इसका आंसर नंबर होगा C option, C option is the right answer. तो उत्तर नंबर इसका सी ऑप्शन लिखा जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, एक मिनट दीजिएगा। हाँ नहीं सर, नहीं नहीं रिकॉर्डिंग कर रहा था। हम्म, आ जाओ आ जाओ। क्या साढ़े बारह बजे कौन सी, अब दो बजे नहीं होगी? ओहो चलो ठीक है ठीक है ठीक है। हम्म, सो चलो फिर आगे देखते हैं क्वेश्चन को, आगे क्वेश्चन को देखते हैं। अगला चीज क्या है, तो मुझे ये क्वेश्चन दे दी गई I one plus I two और ये दोनों क्वेश्चन दे दी गई। इस तरीके से मैं इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता हूँ। अगली चीज पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। In an AC circuit the current is given by, आपको करंट की क्वेश्चन दी गई इतनी और वोल्टेज की इक्वेशन दी गई इतनी, then the power consumption will be, तो आपसे पूछा गया है पावर कंजम्पशन किसके बराबर होगा, किसके बराबर पावर का कंजम्पशन होगा। अगर मुझे पावर कंजम्पशन निकालना है तो इसका आंसर कितना निकल कर आएगा। फिर से सेम क्वेश्चन है, आपको साफ साफ समझ में आ रहा है कि बेटा दोनों इक्वेशन को अगर आप कंपैरिजन करोगे तो फिर से इसका कंपैरिजन करने पर आप फाई की वैल्यू पाई बाई टू पाओगे, और क्योंकि इन दोनों के अंदर pi by pi by two value निकल कर आ रही है, इसका मतलब ये हुआ कि जब फेज डिफरेंस कलांतर पाई बाई टू है, इसका मतलब इसके अंदर जो पावर खर्च होगी या पावर का यूज होगा वो that will always be zero, यानी इसकी वैल्यू भी कितनी निकलेगी, जीरो निकल कर आएगी, यानी ऑप्शन नंबर इसका भी आंसर निकलेगा पावर इक्वल्स टू जीरो, ये इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला question, An electric lamp is connected to 220 volt and 50 hertz supply, then the peak value of voltage will be, तो मिटा दो इस चीज को, ठीक है जी। An electric lamp is connected to 220 volt and 50 hertz supply, then the peak value of voltage will be, तो आपसे पूछा गया पीक वैल्यू कि, किसके बराबर निकल कर आएगी, तो आप बोल सकते हैं इसकी पीक वैल्यू किसके बराबर होगी। इसके ऑप्शन की बात लेकर चलें तो इसको अगर मैं लिखूं तो पीक वैल्यू इज 230, 220 वोल्ट है ना, ठीक है जी, 220 वोल्ट है तो आपको अगर पीक वैल्यू निकालनी है तो we not बराबर होता है V R M S into में होता है रूट टू, आपको 200 दिया गया है तो आप 200 के साथ क्या मल्टीप्लाई कर दें, रूट टू का मल्टीप्लाई कर दें, और 200 के साथ रूट टू का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो that will comes out to be 310, यानी ऑप्शन की बात लेकर चले तो तीन सौ, three hundred ten will be the right answer. Option 311 दे रखा है तो आंसर टिक कर दिया जाएगा सी ऑप्शन, इसका उत्तर नंबर सी ऑप्शन सही उत्तर होगा, यानी C option is the right answer. Next question की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन, In a circuit the value of alternating current is assured. In a circuit the value of alternating current is measured by hot ammeter as 10 ampere. Its peak value will be, इसकी पीक वैल्यू कितनी होगी, ये क्वेश्चन है। इसकी पीक वैल्यू कितनी होगी, ये क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप बहुत आसानी से इसको पुट कर सकते हो, निकाल सकते हो इसको। और इसका आंसर निकालो तो इसका आंसर कितना निकालो, निकालो भाई आंसर बताओ मुझे कितनी वैल्यू निकल कर आएगी, ठीक है, आंसर बताओ कितना होगा। देखो बहुत सिंपल सी बात है बेटा, आपसे बोला गया क्या hot wire ammeter, hot wire ammeter नापता क्या है? ये जो हॉट वायर एमीटर होता है ये नापता क्या है? एक्चुअली में नापता है आरएमएस वैल्यू। आपको पता भी है रोजाना जिंदगी में जितने मीटर होते हैं वो हमेशा रूट मीन स्क्वायर वैल्यू बताते हैं, वर्ग माध्य मूल का वेग हमेशा वो बताते हैं। तो अगर ये हमेशा आरएमएस वैल्यू बताते हैं तो अगर मैं इसकी वैल्यू लिखना चाहूँ तो पीक वैल्यू कितनी होगी, तो पीक वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो। पीक वैल्यू निकालूं तो पीक वैल्यू इसकी निकल कर आ जाएगी। पीक वैल्यू आपको दे रखी है कितनी, टेन दे रखी है, है ना, टेन दे रखी है ना पीक वैल्यू। तो ये अगर टेन वैल्यू दी गई है, टेन एम्पियर दिया गया, तो आरएमएस कितना निकल कर आएगा, I R, sorry माफ कीजिएगा, क्या दे रखा है आपको, आरएमएस दे रखा है, आपको निकालना है आई नॉट, है ना, आई नॉट निकालना है। तो अगर आपको आई नॉट निकालना है या वी नॉट निकालना है, ठीक है, तो आई नॉट बराबर होगा बेटा I R M S into में हो जाएगा रूट टू, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, that will comes out to be ten root two, और इसको निकालोगे तो that will come, इसकी वैल्यू निकलेगी अराउंड चौदह पॉइंट चंद्र चौदह, यानी इसकी जो आंसर निकल कर आएगा that is around fourteen point four ampere. ऐसा क्वेश्चन हम एक बार कर भी चुके हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा C option, C option is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The voltage of domestic AC is 220 volt, what does it represent? आपसे पूछा गया कि अगर आपके घर में 220 वोल्ट पता लगता है तो 220 वोल्ट क्या है? देखो आपके घर में लगभग 311 वोल्ट आता है, परंतु जो मीटर जब आप लगाकर पढ़ते हो तो आपको ये पता लगता है कि ये कितना है, 220 वोल्ट है। तो हमने इसको मीटर में कन्वर्ट किया, और ऐसा किया क्यों था ये भी हमने रीजन दिया था, आपको याद होगा, है ना, आपको याद होगा। जैसे इसलिए ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि जब हमने देखा, जब हम मान लीजिए एक बल्ब ले लिया और हमने बल्ब को पहले डीसी से कनेक्ट किया, दिष्ट धारा से कनेक्ट किया, और जब आपने बल्ब को डीसी से कनेक्ट किया तो आपने ये देखा कि इसमें कुछ हीट निकल कर आई, कुछ ऊष्मा पैदा हो रही है, H equals to I square R T से निकाल दिया। लेकिन जब हमने 220 वोल्ट, जब हमने 220 वोल्ट एसी के साथ कनेक्ट किया तो बेटा बराबर नहीं आई, जबकि हम जानते हैं बल्ब जो होता है जिसके अंदर रेसिस्टेंस प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध को कोई फर्क नहीं पड़ता कि एसी या डीसी है, तो बराबर हीट पैदा होनी चाहिए थी। नहीं बेटा, जब मैं 220 डीसी में हीट पैदा हो रही थी, एसी में भी तो 220 पे पैदा होनी चाहिए थी, उतनी हीट पैदा ही नहीं हो रही थी। तो आपका सारे फॉर्मूले जितने भी बनाए थे वो सब फॉर्मूले गलत हो जाते। तो आपने क्या किया बेटे, एक अच्छी सी जानकारी दी और आपने क्या किया, कुछ ऐसा काम कर दिया कि सब लोग चक्कर खा जाएं बेटा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा बेटा होगी तो 311, लेकिन 311 को पढ़ोगे क्या आप 220, ताकि दोनों वैल्यू जितना 220 डीसी हीट प्रोड्यूस कर रहा था वास्तविकता में उतना ही हीट कौन प्रोड्यूस कर रहा है, यहाँ पर 311 वोल्ट एसी प्रोड्यूस कर रहा है। इसलिए बराबर वैल्यू को करने के लिए आपने 311 को 220 पढ़ा है, इसलिए आपने 220 पढ़ा है। इसके ऑप्शन की बात लेकर चले, इसका आंसर क्या होगा? तो ये क्या रिप्रेजेंट करती है बेटा? रूट मीन स्क्वायर वैल्यू पता करती है, मतलब रूट मीन आरएमएस वैल्यू का पता करती है, यानी ऑप्शन नंबर इसका होगा D option, D option is the right answer. तो उत्तर नंबर डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो ये RMS value, root mean square value, वर्ग माध्य मूल, या फिर इसको हम हिंदी में एक और बात कह सकते हैं बेटा, इसको इफेक्टिव वैल्यू यानी प्रभावी मान भी कहकर चल सकते हैं। ठीक है, अगली चीज पे चलते हैं। आरएमएस वोल्टेज और domestic electrical supply is 220 volt. The electrical appliances should be designed to withstand an instantaneous voltage of। मिटा देता हूं इस चीज को, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, आंसर बताइएगा कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। तो अगर आपको इंस्टेंटेनियस वोल्टेज बताना है तो फिर से वही रूट टू का मल्टीप्लाई कर दो, 220 इंटू रूट टू का मल्टीप्लाई करोगे तो आप जानते हो अगर मैं निकालना चाहूँ I R M S, that will comes out to be I naught into में रूट टू, और इसका मल्टीप्लाई करोगे 220 का इंटू में root two and that will comes out to be 311 volt, यानी इसका जो आंसर निकलेगा that will comes out to be 311 volt, जिसको आप बी ऑप्शन के तौर पर भी लिख सकते हो, यानी 310 वोल्ट भी लिख सकते हो। तो इसका आंसर निकलेगा 310 वोल्ट, यानी B option is the right answer. Option number होगा इसका बी ऑप्शन। ठीक है, ठीक है बच्चों, ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। The process by which AC converted into DC is known as. तो आपसे पूछा गया वो प्रोसेस का नाम बताइए, उस प्रक्रिया का नाम बताइए जिससे आप एसी को डीसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आपका प्रीवियस क्वेश्चन है और आपसे पूछा गया एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए आप किस चीज़ का प्रयोग करते हो। इसको हम बोलते हैं रेक्टिफायर कहते हैं, जिसको आप दिष्टकारी कहते हैं, और इस प्रक्रिया को रेक्टिफिकेशन कहते हैं। तो अगर मैं इसकी बात लेकर जिसको दिष्टीकरण दिष्टकरण कहते हैं, तो इसको ऑप्शन की बात लेकर चलो तो C option is the right answer. DC को एसी में बदलना, दिस धारा को प्रत्यावर्ती धारा में बदलने के लिए हम इन्वर्टर का प्रयोग करते हैं। तो अगर मैं बेसिकली बात करूं तो इसका जो आंसर होगा वो होगा रेक्टिफिकेशन, यानी C option, C option is the right answer. तो इसका उत्तर नंबर होगा सी ऑप्शन, जिसको आप रेक्टिफिकेशन या दिष्टकरण कहकर चलोगे, सी ऑप्शन इसका उत्तर निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला question, in an AC circuit with voltage V and current I, the power dissipated will be. तो आपसे पूछा है पावर डिसिपेटेड कितना होगा, कितना शक्ति का व्यय होगा, कितना शक्ति का व्यय होगा, मतलब कितनी पावर का लॉस होगा, यही आपको बताना है, कितना एनर्जी का लॉस होगा। देखो बच्चे, कोई एसी सर्किट है जिसके अंदर वोल्टेज दे रखा है V और करंट दे रखा है मेरे बच्चों I, है ना बच्चों, और आपसे पूछा गया कि बताइए पावर डिसिपेटेड कितना होगा, पावर डिसिपेटेड इसके अंदर कितनी खर्च होगी। अगर आप पावर निकालना चाहते हो बेटा तो आप जानते हो पावर का फॉर्मूला जो होता है वो डिपेंड करता है V पर, I पर और एक और टर्म पर डिपेंड करता है जिसका नाम होता है कॉस फाई।
कॉस फाई पे डिपेंडेंसी और होती है। आपको पता है कि तीनों चीजों पे इसकी डिपेंडेंसी होती है, सिर्फ अकेला एक चीज बता के तो आप बता नहीं सकते। तो आप फॉर्मूला अगर लिखना चाहें तो अगर आप formula one into two into V into I लिख रहे हो, ऐसा कोई भी फॉर्मूला सही नहीं होगा, क्योंकि ये एक फैक्टर पे और डिपेंड करता है जिसका नाम है कॉस फाई, और जो इनके तीनों स्टार्टिंग के ऑप्शन में नहीं दे रखा है, ये कॉस फाई पे डिपेंड करता है कि वोल्टेज और करंट के बीच में फेस कितना है, कला कितनी है। वी और आई तो कॉन्स्टेंट हो गए, लेकिन कॉस फाई बताता है कि इन दोनों के बीच में कितना होगा। जैसे अभी बहुत सारे क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट किए जिनके अंदर फाई की वैल्यू कितनी थी, नाइनटी थी, तो फाई पे डिपेंडेंसी होती है। इसका मतलब ये हुआ कि P जो होता है वो कॉस फाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और इसकी जो इक्वेशन लिखी जाएगी वो बेसिकली लिखी जाएगी डी ऑप्शन, डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो आप बता नहीं सकते, डिपेंड करता है फेस पर, कला पर डिपेंड करता है कि विभव और धारा के बीच में कितनी कला है, कितना फेस है। ठीक है, अगली चीज पे चले, अगले क्वेश्चन की तरफ चले, अगले क्वेश्चन की तरफ चले। चलो, फॉर एन एसी सर्किट जिसमें से V और I दे रखे हैं, आपसे पूछा गया है पावर कंज्यूम कितनी होगी। फिर से पावर निकालनी है, आंसर टिक कर सकते हो। एसी के Alternating Current के हम करीब 200 से क्वेश्चन करेंगे। ये हमारा जो पहला, जो आज का पहले सीरीज चल रही है, ये जो सीरीज है इसके अंदर हम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे जिसमें आरएमएस और वीआरएमएस इन सब की वैल्यू होंगी, वर्ग माध्य मूल क्या होता है, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन। अगला जो टॉपिक होगा उसके अंदर हम रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी से संबंधित सवाल करेंगे, और तीसरा जो लास्ट सीरीज होगी उसके अंदर हम ट्रांसफार्मर वगैरह के क्वेश्चंस करके चलेंगे। तो ये तीन प्रोसेस है जिनके थ्रू हम इन चीजों को पढ़ेंगे। ठीक है, क्वेश्चन पे बात करते हैं कि एवरेज पावर कंज्यूम्ड कितनी होगी इस सर्किट के अंदर। तो अगर आपको एवरेज पावर निकालनी है तो एवरेज पावर कंज्यूम्ड आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो। करो सॉल्व और आपको साफ साफ समझ में आ रहा होगा कि आंसर कितना है। देखो भैया, सॉल्व करने की कोई आवश्यकता नहीं, आपको साफ साफ समझ में आ रहा है कि पावर कंज्यूम्ड कितनी होगी इसके अंदर। इसके अंदर निकल कर आएगी बेटा जीरो, यानी क्यों डी जीरो होगी बेटा, क्योंकि आपको पता है बेटा इन दोनों के बीच में एंगल कितना है 90 डिग्री, और सिंस फेज इज 90 डिग्री, क्योंकि कला इन दोनों के बीच में 90 डिग्री है, तो बेटा वर्क इसके कितनी वैल्यू निकल कर आएगी पावर की, तो power will consume to be zero, क्योंकि कॉस फाई कितना होगा 90, कॉस 90 जीरो होगा। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। A bulb is connected first with DC and then AC of same voltage, then it will shine brightly with। तो आपसे पूछा गया एक बल्ब है जिसको आपने पहले डीसी से जोड़ा है, फिर आपने उसको एसी से जोड़ा है सेम वोल्टेज के, तो ये पहले ब्राइटली किसके साथ, किसके साथ ज्यादा तेज चमकेगा और किसके साथ कम तेज चमकेगा, किसके साथ कम तेज चमकेगा, ये इसके ऑप्शन से आपसे पूछा गया किसके लिए चमकेगा और किसके लिए नहीं चमकेगा। एक बात हमेशा याद रखो, हमने 220 वोल्ट आया, जब भी हम बल्ब जोड़ते हैं, फ्रिज जोड़ते हैं, टीवी जोड़ते हैं, वॉशिंग मशीन चलाते हैं, कुछ भी चलाते हैं बेटा आप अपने घर के अंदर, हर एक चीज हमेशा रूट मीन स्क्वायर से ही निकाली जाती है, वर्ग माध्य मूल, क्योंकि हम मानते हैं कि ये सब चीजें अगर कुछ भी नहीं दे रखा है तो इसका मतलब आप आरएमएस से जोड़ रहे हो। और बेटा जब रूट मीन स्क्वायर सेम है, वर्ग माध्य मूल सेम है, तो आप सिंपल सी बात कह सकते हो कि जब वोल्टेज सेम है बेटा तो दोनों की चमक भी तो समान होगी।
इससे बल्ब को, रेसिस्टेंस को, प्रतिरोध को कोई प्रतिरोध फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता ही नहीं है। R equals to V upon I, ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता। इसको फर्क नहीं पड़ता कि आप एसी से जोड़ रहे हो या डीसी से जोड़ रहे हो, दोनों के केस में इसकी वैल्यू सेम होगी। इन दोनों पर इसकी कोई डिपेंडेंसी होती ही नहीं है, निर्भरता होती ही नहीं है। और क्योंकि इन दोनों पर इसकी कोई निर्भरता नहीं है इसलिए ये क्या होगा, इक्वली ब्राइट होगा, इक्वली विथ बोथ, यानी डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। तो इसका आंसर होगा डी ऑप्शन, यानी equally for both. Next चीज पे चलते हैं, अगला question, an AC supply gives 30 volt RMS which passes through 10 ohm resistance, the power dissipated in it is. तो मुझसे पूछा है पावर डिसिपेटेड इसके अंदर कितनी रही होगी, पावर डिसिपेटेड इसके अंदर कितनी रही होगी, ये क्वेश्चन है। सॉल्व करो, आंसर बताओ मुझे कितनी वैल्यू निकल कर आएगी, जल्दी सॉल्व करके आंसर बता दो कितनी पावर होगी। हो गया मेरे ख्याल से आपने आंसर निकाल दिया है। देखो पावर डिसिपेटेड कितनी होगी, तो पावर का फॉर्मूला होता है हम जानते हैं वी आर एम एस का स्क्वायर अपॉन में आर, है ना, ये देखा है, ठीक है जी। आर एम एस वैल्यू दे रखी है आपको, आर भी दे रखा है, तो दो डायरेक्टली वैल्यू को पुट कर दीजिए और अपना आंसर निकाल दीजिए। इसका जब आंसर पुट करेंगे that will comes out to be thirty का स्क्वायर अपॉन टेन, यानी इसका ऑप्शन नंबर निकल कर आ जाएगा थर्टी का स्क्वायर अपॉन टेन, एंड इसकी वैल्यू निकल तीन तरह नौ, नौ सौ नब्बे, तो इसकी वैल्यू निकल कर आएगी नब्बे वाट, यानी इसका आंसर निकलेगा ninety watt. This will be the right answer. Option check कर लीजिए कि आपका कौन सा ऑप्शन सही बैठ रहा है, यानी option number B is the correct answer, तो बी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा, ये इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट चीज की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन। ठीक है जी, ठीक है, हो गया। क्वेश्चन करते हैं अगला, लिखो जल्दी से क्वेश्चन लिखो अगला कि क्या वैल्यू निकल कर आ रही है, सॉल्व करके आंसर बताओ। हो गया, चलो भी बहुत बढ़िया है, मेरे ख्याल से आप सबने आंसर लगा दिया है। क्वेश्चन की बात लेकर चले तो आपको बोला गया फ्रीक्वेंसी दे रखी है आपको पचास, नहीं नहीं ठीक है ना, हाँ, तो इसकी वैल्यू कितनी, आरएमएस वैल्यू निकालनी है ना, तो वीआरएमएस की बात लेकर चले बेटा तो वीआरएमएस निकाल सकते हो आप। वीआरएमएस की बात लेकर चलो तो वीआरएमएस निकल कर आएगा, वीआरएमएस की बात लेकर चलो तो वीआरएमएस निकल कर आएगा V naught by root two, इसको आप लिख सकते हैं V naught by root two, और V naught by root two की बात करें तो वी नॉट कितना दे रखा है, वी नॉट दे रखा है पचास, एक सौ बीस वोल्ट। एक सौ बीस वोल्ट की बात करूं तो एक सौ बीस को आप क्या करोगे, रूट से डिवाइड कर दोगे, वन पॉइंट फोर से डिवाइड करोगे तो इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी वो आ जाएगी अराउंड एट्टी फोर के लगभग निकलेगी, यानी B option is the right answer. तो बी ऑप्शन होगा, इसका आंसर निकलेगा एट्टी फोर पॉइंट एट, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन।
The resistance of 20 ohm is connected to a source of an alternating current V 220 into sine 100 pi t. The time taken by the current to change from its peak value to RMS value will be. तो टाइम कितना होगा इससे यहाँ तक चेंज करने के लिए। चलो भाई बहुत बढ़िया बेटे, आपसे पूछा गया है कि टाइम कितना लगेगा ना, time taken by the current to change from peak value to RMS value. अच्छा, पीक वैल्यू से आरएमएस वैल्यू तक पहुंचने के लिए कितना समय लगेगा? Okay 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 okay, peak value से आरएमएस तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? क्या आप जानते हैं हम जो फॉर्मूला लिखते हैं I R M S equals to I naught by root two, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर आप I R M S से आई नॉट से I R M S जा रहे हो, यानी शिखर धारा से आरएमएस की वैल्यू तक जा रहे हो, तो आपका जो लगने वाला टाइम है वो रूट टू टाइम्स होगा, one upon root two times होगा। तो इसकी वैल्यू का मतलब ये हुआ कि अगर आप कभी मैक्सिमम वैल्यू से, अगर आप अगर मैक्सिमम वैल्यू से आप आरएमएस की तरफ जा रहे हो, मैं लिख देता हूं, अगर मैं बात लेकर चलूं, if we move, यदि if we move from peak value to, अगर आप पीक वैल्यू से peak value to RMS value तक जाते हो, RMS root mean square value तक जाते हो, देन करंट, तो करंट का मान, करंट का मान, तो धारा का मान कितना होता है, current will become root two times. तो ये कितना हो जाता है, रूट टू टाइम्स करंट हो जाता है, तभी तो हम रूट टू लिखते हैं। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है बेटा, सब माफ कीजिएगा, करंट यहाँ से जा रहे हैं ना, तो इसकी value one by root two times, one by root two times हो जाता है, मतलब एक बटा दो है ना, आर एम पीक वैल्यू से आरएमएस, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है बेटा, one by root two times हो जाती है। तो अगर मैं इसी चीज से क्वेश्चन लिखूं बेटा, तो आपको पता है बेटा आई फॉर्मूला होगा आई बराबर I naught into sine omega t. देखो फॉर्मूला क्या होगा बेटा, आई बराबर I naught sine omega t होगा। अगर मैं इस इक्वेशन को लिखूं तो मुझे इक्वेशन बोल रखी है आई नॉट इंटू में हो जाएगा साइन ओमेगा की बात लेकर चले तो ओमेगा दे रखा है बेटा हंड्रेड पाई टी है ना, इक्वेशन ये दे रखी है हंड्रेड पाई टी, तो ये हो जाएगा हंड्रेड पाई टी दे रखा है, तो ये तो हो गया हंड्रेड पाई टी। अब बेटा अगर हंड्रेड पाई टी बता दिया तो मैं इस इक्वेशन से सॉल्व करूं तो इसकी वैल्यू कितनी निकल कर आएगी, तो मैं इसको लिख सकता हूं हंड्रेड साइन पाई टी की इक्वेशन तो हो गई, तो इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी बेटे, इसको हम बराबर कर सकते हैं, तो करंट की वैल्यू कितनी हो जाती है वन बाय रूट टू है ना, तो आई कितना हो जाता है वन बाय रूट टू। तो एक काम करते हैं आई को हम लिख देते हैं वन बाय रूट टू, तो ये हो गया one by root two of original value I naught and that will equal to be sine into hundred pi t. ये हो गया, यहाँ से क्या करते हैं बेटा, आई नॉट से आई नॉट कट गया, ये बचा वन बाय रूट टू और वन बाय रूट टू बचा, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं साइन की वैल्यू। तो एक काम करते हैं यहाँ से साइन की वैल्यू निकाल लेते हैं, है ना, ये हो गया वन बाय रूट टू। इसकी बात लेकर चले, यहाँ भी साइन है, यहाँ पे भी साइन रख देते हैं, sine one by root two. इसकी वैल्यू को सॉल्व कर लेते हैं, इसकी जो वैल्यू निकल कर आएगी that will comes out to, यहाँ से टी निकालेंगे तो आप यहाँ से लिख सकते हैं साइन पाई बाय फोर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा साइन पाई बाय फोर है ना, इधर हो जाएगा साइन पाई बाय फोर और इस साइड जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी, sine into hundred pi T हो जाएगी। यहाँ से दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, इसकी वैल्यू निकलेगी यहाँ पर हो जाएगी pi by four, pi by four equals to pi से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, टी इक्वल्स टू निकल कर आ जाएगा बेटे, टी इक्वल्स टू निकल कर आ जाएगा बेटे one by four hundred second, तो टी यहाँ से निकलेगा वन बाय फोर हंड्रेड सेकंड, यानी ये इसका उत्तर होगा T equals to one by four hundred second, this will be the right answer. तो टी बराबर कितना होगा, फोर हंड्रेड सेकंड निकल कर आएगा, जिसको हमने लिखा भी था पहले भी इसकी वैल्यू को, तो इसका ऑप्शन आंसर कितना निकल कर आएगा, two point five into ten to the power minus three second निकलेगा। इसका जो आंसर होगा that will comes out to be two point five into ten to the power minus three, this will be the right answer. अगली चीज पर चलते हैं, अगले क्वेश्चन पर। Voltage and current in an AC circuit is given by, तो वोल्टेज और करंट की वैल्यू एसी सर्किट के अंदर इतनी दी गई है। चलो भैया बहुत बढ़िया, इतनी दी गई है। ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा होगा, एक, एक सेकंड रुक जाइए, मिटा देता हूं। ठीक है, अब एक बात समझिएगा, आपको दो इक्वेशन दी गई है और आपसे पूछा है कि बेटा कितना फेज डिफरेंस होगा, कलांतर कितना होगा, है ना, इतनी है ना, एक तो फेज डिफरेंस है ना थर्टी सिक्सटी सिक्सटी, करंट वोल्टेज आगे कौन चलेगा, ये सब इक्वेशन दे रखी है। अगर मैं बेटा फेज डिफरेंस की बात लेकर चलूँ तो मुझसे ये बोला गया बेटा फेज डिफरेंस we और आई बोला गया और वोल्टेज करंट एसी सर्किट, ठीक है, एसी सर्किट है। तो आपसे बोला क्या पूछा गया, तो आप इन दोनों की इक्वेशन लिख दें तो आपको पता चल रहा है डेल्टा फाई निकालूं तो that will comes out to be phi two minus में हो जाएगा फाइव वन। अगर मैं फेज डिफरेंस निकालूं तो that will equal to इतना। अगर मैं इन दोनों की इक्वेशन को कर दूं तो फाइव टू दे रखा है पाई बाय सिक्स माइनस में हो जाएगा माइनस, इसकी वैल्यू निकल कर जाएगी फिर से बेटा पाई बाय सिक्स दे रखा है दूसरे इक्वेशन में भी, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस पाई बाय सिक्स, ठीक है जी, माइनस पाई बाय सिक्स, इसकी वैल्यू निकाली तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसकी वैल्यू को लिखेंगे that will comes out to be two pi by six, यानी पाई बाय थ्री हो जाएगी। यानी इसका फेज डिफरेंस कितना निकल कर आया, पाई बाय थ्री इसका फेज डिफरेंस निकला, यानी सिक्सटी डिग्री वाला ऑप्शन सही उत्तर होगा। अब कौन आगे चलेगा और कौन पीछे चलेगा, अगर मैं सर्किट की बात करने चलूं तो कौन आगे चलेगा और कौन पीछे चलेगा, आप जानते हैं जब आप बात करते हैं कैपेसिटर के सर्किट की, कैपेसिटिव सर्किट की बात करते हैं तो इसकी वैल्यू ये निकलती है। लेकिन आपको पता कैसे लग रहा है, आपको पता ऐसे लग रहा है कि अगर आप दोनों इक्वेशन को देखो, अगर आप दोनों इक्वेशन को देखो तो आप ये पाओगे कि जो हमारा करंट है वो उसमें प्लस पाई बाय सिक्स है। प्लस पाई बाय सिक्स का मतलब ये आगे चल रही है, जबकि माइनस पाई बाय सिक्स का मतलब वो जीरो से भी और पीछे चल रही है। इसका मतलब यहाँ पर कौन लीड कर रहा है, यहाँ पर लीड कर रहा है करंट, यानी current leads voltage by pi by two, this will be the right answer. तो इसका ऑप्शन नंबर होगा करंट लीड्स वोल्टेज, यानी करंट धारा विभव से पाई बाय टू आगे चलती है, voltage by pi by two, तो पाई बाय टू से कितनी आगे चल रही है बेटा, पाई बाय टू आगे चलती है, current leads voltage by pi by two. Next चीज पे चलते हैं, अगला If an AC main supply, if an AC main supply is given by given to be a 220 volt, what would be the average EMF during a positive half cycle? Okay, average EMF कितना होगा पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए? मिटा दो इस चीज को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हम्म, मेरे ख्याल से आपने कर लिया होगा क्वेश्चन, कर दिया भाई, हो गया भैया क्वेश्चन। चलो आंसर टिक करो, कितनी वैल्यू निकल कर आएगी, आंसर टिक करो। 220 वोल्ट एसी सप्लाई दे रखी है, आपसे पूछा है एवरेज ईएमएफ कितना होगा पॉजिटिव हाफ साइकिल। एवरेज की वैल्यू निकालने का आपको फॉर्मूला पता है two V naught by pi, सारी वैल्यू पुट करो, बस आपको आंसर निकालना है। आंसर निकाल के बता दो कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। सिंपल सा क्वेश्चन है और आपको आरएमएस वैल्यू ऑलरेडी दे रखी है, आरएमएस की वैल्यू 220 वोल्ट दे रखी है, सारी वैल्यू पुट करना है और आंसर निकालना है। अगर मैं औसत की बात लेकर चलूँ एवरेज वैल्यू की, तो आपको पता है एवरेज वैल्यू का मान होता है, एवरेज वैल्यू जो निकल कर आती है that will equals to two into V naught by pi. ये क्वेश्चन होती है two into V naught by pi, हमें पता है कितनी क्वेश्चन होती है two V naught by pi. अगर मैं बात लेकर चलूँ तो मुझे सब कुछ दे रखा है टू बाय पाई, पर वी नॉट नहीं दिया गया है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ वी आर एम एस इंटू में लिख सकता हूँ R V R M S into में लिख सकता हूँ अंडर रूट टू, है ना, एक ही बात है। टू बाय पाई बाहर ले लिया, वी नॉट को लिख दिया मैंने वी आर एम एस, क्योंकि मुझे वी आर एम एस दिया गया है। सारी वैल्यूज पुट कर देता हूं और आंसर निकाल देता हूं कितनी वैल्यू निकल कर आएगी। तो that will comes out to be two root two बाहर ले लेता हूं, two root two by pi into में हो जाएगा I R M S, sorry V R M S, V R M S दे रखा है दो सौ बीस, दो सौ बीस का मल्टीप्लीकेशन कर देता हूँ, सारी वैल्यू को कैलकुलेट करता हूँ, इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे दैट विल, इसकी वैल्यू जो निकल कर आएगी वो लगभग निकल कर आएगी एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे will be the right answer. A option इसका सही उत्तर होगा, option number A is the correct answer. तो उत्तर नंबर इसका ए ऑप्शन सही उत्तर होगा, ये इसका आंसर निकल कर आएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा ए ऑप्शन। ठीक है, हो गया, आगे चले, चलो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। Next question, the potential difference, आपसे पूछा पावर डिसिपेटेड कितना होगा, दोनों क्वेश्चन सेम है, एक में साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू, तो इसका आंसर ए ही होगा, इसको बताने की जरूरत नहीं है, आपको पता चल रहा है बेटा कि फेज कितना है बेटा, पाई बाय टू है। सर्किट दे रखा है, ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गए, ठीक है, तो इसका जो आंसर निकल कर आया वो ये हो गया। ठीक है, तो भाई आज के क्वेश्चंस होते हैं फिनिश, आज के क्वेश्चन होते हैं यहाँ पर फिनिश। आगे हम पढ़ेंगे अगले लेक्चर पर, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। ऐसे ही पढ़ते रहिए और सीरीज में और भी बनाता रहूंगा आपके करंट के लिए भी और Alternating Current के भी आगे क्वेश्चन चलकर आएंगी। तब तक के लिए thank you, thank you very much, धन्यवाद, टेक केयर।